नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आप सभी लोगों के अपने YouTube channel extra tips classes पर। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि भाई 28 नवंबर को UPTET का एग्ज़ाम है और इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप पहली बार UPTET देने जा रहे हो तो किस तरीके से आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं और कैसे एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के साथ साथ एक अच्छा खासा स्कोर 100+ स्कोर अगर आप पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हो, इससे पहले अभी तक आपने UPTET नहीं दिया तो किस तरीके से आप 100+ स्कोर कर सकते हो। देखिए, अपना अगर मैं खुद का स्कोर बताऊं, जब मैंने 69,000 भर्ती के समय पहली बार UPTET दिया था, प्राइमरी लेवल की बात कर रहा हूं मैं, तो मेरा जो स्कोर रहा था वो 108 मार्क्स था, ठीक है, 108 नंबर थे। और मुझे लगता है कि 108 नंबर ठीक ही है, इतना ज़्यादा बुरा स्कोर भी नहीं है। तो किस तरीके से आप भी 100+ स्कोर कर सकते हो अगर आप पहली बार एग्ज़ाम में बैठ रहे हो तो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और वीडियो को ज़रा एंड तक देखिए, क्योंकि यहाँ पे जो मैं स्ट्रेटजी बताऊंगा आप लोगों को वो रियल में काम करती है। तो उम्मीद करता हूँ कि अगर इस तरीके से आप पेपर सॉल्व करते हो तो आप 100% 100+ मार्क्स जो है वो लेकर के आ सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है 100 प्लस, ठीक है। देखिए, आप सब लोगों को मालूम है कि UPTET कुल मिलाकर के 150 नंबर का पेपर होता है, ठीक है, और इसमें 150 प्रश्न पूछे जाते हैं, कोई भी नेगेटिव मार्किंग इसमें होती नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात याद रखें, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ओवरऑल सब्जेक्ट की बात करें तो भाई 5 सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है, हिंदी हो गया, मैथ्स हो गया, पेडागॉजी हो गया, ठीक है, आप लोगों का संस्कृत और इंग्लिश में से जो भी चॉइस करनी होती है आप कर सकते हैं, और ईवीएस हो गया। अब यहाँ पे देखो 100+ स्कोर कैसे किया जा सकता है। आज 27 तारीख है, आप लोग को मालूम है जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, ठीक है, जब मैं आप लोगों को ये चीज़ें बता रहा हूँ, तो 100+ स्कोर किया जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और नॉर्मली आ जाते हैं स्टूडेंट के, बस सबसे ज़्यादा दिक्कत उनको रहती है जो पहली बार दे रहे हैं, उनके लिए तो जीने मरने का सवाल होता है, क्योंकि आप लोगों को मालूम है अगर UPTET क्लियर नहीं हुआ, ठीक है, अगर आपका सी टेट पास नहीं है और आप UPTET भी क्लियर ना कर पाए तो कहीं ना कहीं अगर भर्ती आती है तो उससे आप वंचित हो जाओगे, उससे बाहर हो जाओगे। तो उसके लिए सबसे बेटर ये है कि जो लोग सबसे ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं वो हिंदी है, ठीक है। हिंदी 30 नंबर की आती है। अगर मैं हिंदी की बात करूं तो नॉर्मल <coughs> अगर आपने आदित्य पब्लिकेशन की किताब पढ़ी हुई है, ठीक है, आदित्य पब्लिकेशन के सारे क्वेश्चन लगाए हुए हैं, तो आप 20 प्लस ईजिली कर सकते हो, बिल्कुल 20 प्लस यहाँ से ला सकते हो। देखिए, आपको दो ऐसे सब्जेक्ट तो चूज़ करने पड़ेंगे जिसमें आप 20 प्लस स्कोर कम से कम कर पाओ, ठीक है। तो सबसे सरल जो सब्जेक्ट माना जाता है वो हिंदी माना जाता है, इसके बाद में जो दूसरा सरल सब्जेक्ट है वो इंग्लिश और संस्कृत, क्योंकि ये लैंग्वेज होती है, ठीक है। अब आ-, आपने अगर लैंग्वेज इंग्लिश ली है या संस्कृत ली है, आप पर डिपेंड करता है। मैं तो यही कहूँगा अगर आपने कोई लैंग्वेज ली हुई है, ठीक है, अगर आपने कोई लैंग्वेज ली है तो आपको लैंग्वेज में 20 प्लस स्कोर करना होगा। अगर आप दो ही सब्जेक्ट को पकड़ के जाते हो, ठीक है, मतलब दो ही सब्जेक्ट को अच्छी तरीके से करके UPTET exam देने जा रहे हो, तो यहाँ पे देख सकते हो आप 60 का होता है ओवरऑल टोटल, और अगर आप इसमें 40 प्लस मार्क्स बना ले गए, ठीक है, 40 प्लस यहाँ पे अगर आप नंबर स्कोर करके ले गए तो आपको 100 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता है। अब देखिए कैसे, मैं मानता हूँ कि बहुत सारे लोगों का मैथ जो है बहुत वीक होता है, ठीक है, मैथ में 10 से 15 क्वेश्चन ईजिली किए जा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, 10 से 15 क्वेश्चन किया तो कोई बड़ी बात नहीं है। वहीं पे पैडागॉजी में लगभग 15 के आस 15 प्लस क्वेश्चन कर सकता है अगर कोई नॉर्मल बच्चा जा रहा है, पहली बार एग्जाम दे रहे तो मैं 15 ही क्वेश्चन, 50% ही पेपर सॉल्व करने को बोल रहा हूँ आपको, ज़्यादा नहीं, ठीक है। वहीं पे ईवीएस में अगर हम बात करें तो 10 से 15 क्वेश्चन ईजिली किए जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखेंगे आप लोग कि अगर आपने अपने मेन सब्जेक्ट हिंदी और इंग्लिश या संस्कृत में अगर 40 प्लस स्कोर कर लिया, ठीक है, तो 40 यहाँ से देख सकते हो आप लोग, ठीक है। मैथ में मानते हैं कि हमने 10 ही क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, 10 हमारे नंबर मैथ में ठीक है, ओके। और अगर हम, अ, पर्यावरण की मान के चलो तो मान लो 15 या 12 या 15, 15 ले लेते हैं, ठीक है, तो 15 आप यहाँ से स्कोर कर रहे हो, ठीक। और अगर, अ, पैडागॉजी की बात करें तो पैडागॉजी में अगर आप 15 आसपास कर रहे हो तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कितना बन रहा है, 15 दूनी 30 और तीन सौ पचास, पचास और 4 कितना 90 हो रहा है, ठीक है। 90 वो क्वेश्चन हो रहे हैं जो आपको आते हैं ठीक ठाक, ओके। अभी आप लोगों को बता रहे हैं, देखो 90 तो वो हो गए जो आपको आते हैं, पेपर ओवरऑल 150 का था, ठीक है। अभी कितने क्वेश्चन हो रहे हैं, 60 क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको आते नहीं है, आपके लिए बने नहीं है, मान के चलो, ठीक है। अब अगर आप 60 में कुछ भी, मतलब अगर आप गोले ही भर के आ जाओगे ना तो भी कम से कम 8 से 12 प्रश्न सही होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है, पॉसिबिलिटी रहती है। तो अगर आप यहाँ पे 12 में से मान के 10 ही जोड़ दो तो 100 के आसपास नंबर आ सकते हैं, और कोई ये बड़ी बात नहीं है। देखिए मैं एक जेन्युइन बात बता रहा हूँ, मैंने भी इस तरीके से पेपर सॉल्व किया था, क्योंकि, आ, उस समय क्या था कि हम लोगों का हाल ही में बीटी सेमेस्टर कंप्लीट हुआ था, तो टेट की प्रिपरेशन के लिए इतना ज़्यादा वक्त नहीं मिल पाया था। तो इस अगर आप मेथड को फॉलो करते हो तो यकीन मानो आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे, ठीक है। 110 तक, 115 तक भी पहुंच सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। और दूसरी बात, पेपर हमेशा आपको उस सेक्शन से शुरू करना है जो आपको ईजी आता हो, ठीक है। मान के चलो कि आपको हिंदी बहुत अच्छी प्रिपरेशन है तो आप पहले हिंदी से पेपर अटैम्प्ट करिएगा, क्योंकि एक साइकोलॉजी फैक्ट बताता हूँ आपको, हिंदी तीस नंबर की आ रही है, ठीक है, आपकी अच्छी खासी तैयारी है, ठीक। और अगर आप तीस में से मान के चलो पच्चीस के आसपास कर ले गए तो आप में जो कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा ना तो वो बहुत ही अच्छा होगा। और पेपर करते टाइम हमें हमेशा अपना टारगेट रखना, मान के चलो आप एस सी ओ बी सी में आते तो एट्टी टू नंबर, जनरल जनरल में आते तो नब्बे नंबर। तो पहले आपके दिमाग में ये बात होनी चाहिए कि मेरे को कुछ भी करके नब्बे नंबर या एट्टी टू नंबर पर पहुंचना है, ठीक है। जब आप इसके नियर अबाउट आ जाओगे तो आप अपने आप कॉन्फिडेंस फील करने लगो कि यार मेरा पेपर निकल गया, अब मैं आसानी से और भी प्रश्नों कर सकता हूँ, ठीक है। तो आप पेपर देते टाइम अपने दिमाग में ये स्कोर जरूर रखना कि मेरे को 82 और 90 पहले करना सही सही, ठीक है। तो इस तरीके से पेपर आप सॉल्व करेंगे, ठीक। तो ये थी मेरी स्ट्रेटजी जिसके वजह से मैं UPTET में 108 हासिल कर पाया और इसी की वजह से मैं supertet में शामिल हुआ। supertet की वजह से ही आज मैं टीचर प्रेजेंट टाइम पे हूँ। तो आप लोगों से भी यही उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को देखो जो मैं मेथड बताया हूँ वो ठीक ठाक लगेगा, और जिनको नहीं लगता है तो भाई आपकी अपनी मर्जी है, आपको जो अच्छा लगे वो करो। बट रियलिटी में ये जो तरीका है वो काफ़ी बेस्ट है अगर आप पहली बार UPTET देने जा रहे हो तो, ठीक है। तो इसी तरीके से आप क्रैक कर सकते हो। इसके अलावा कल UPTET की जो आंसर की है वो दोपहर में दो बजे आप लोगों को देखने को मिल जाएगी हमारे यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। तो फिर भी अगर आप कोई प्रतिक्रिया देना चाहते हैं, अगर कुछ भी सवाल पूछना चाहते हो तो आप हमारे इस नंबर पर जो कि है चौरानवे छप्पन अट्ठानवे दस सत्तानवे, ठीक है, इस नंबर पे मैं लिख देता हूँ चौरानवे छप्पन अट्ठानवे दस सत्तानवे। आप इस नंबर पे हमको व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। कोई भी चीज़ जो है आप पूछ सकते हैं अगर आपके मन में कोई भी दुविधा है टेट एग्जाम को लेकर के। तो, तो चलिए तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.